नमस्कार दोस्तों, GS recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम राज्य सभा के भाग दो के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका जो भाग एक है वो अपलोड किया जा चुका है, आप पहले उसको जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम लिंक पर जाकर आप, आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संसद का स्थायी सदन जो है वो कौन सा होता है। तो मैंने बताया था भारतीय संसद का जो स्थायी सदन होता है वह राज्य सभा होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राज्य सभा भंग की जा सकती है। राज्य सभा जो है वो किसके द्वारा भंग की जा सकती है? राज्य सभा भंग ही नहीं की जा सकती। मैंने बताया था ये स्थायी सदन होता है तो भंग कैसे की जा सकती है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा का सर्वप्रथम गठन किस वर्ष में हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। राज्य सभा का जो सर्वप्रथम गठन है वह उन्नीस सौ बावन में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है, आपको बताना है। देखते हैं कौन सा कथन सही है। पहला कथन है कि राज्य सभा का विघटन नहीं होता है, बिल्कुल सही बात है। इसके सदस्य राज्यों में प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने जाते हैं, तो ये बात गलत है। डायरेक्ट नहीं चुने जाते हैं, इनडायरेक्ट तरीके से चुने जाते हैं। राज्य सभा यथाशीघ्र अपने किसी सदस्य को अपना सभापति चुनती है। देखो राज्य सभा का जो सभापति होता है ना वो उपराष्ट्रपति होता है, तो चुनते तो हैं ही नहीं, है ना। तो राष्ट्रपति जो है पदेन सभापति होता है। और पदेन का अर्थ मैंने बताया था, पदेन का अर्थ मतलब कोई भी ऐसी पोस्ट जिसको धारण करने से वह स्वतः ही सभापति बन जाता है, उसे पदेन बोलते हैं। वो किसी भी चीज़ के लिए एप्लीकेबल होता है पदेन का मतलब। तो उपराष्ट्रपति होगा तो ये भी बात गलत हो जाएगी। और bharat के महान्यायवादी को राज्य सभा में बोलने का अधिकार नहीं है, तो ये बात बिल्कुल गलत है। बोलने का अधिकार है, बस वोटिंग का अधिकार नहीं है उसे, याद रखिएगा ये चीज़। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा को स्थायी सदन कहते हैं क्योंकि, राज्य सभा को स्थायी सदन क्यों बोलते हैं? स्थायी सदन इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा के लिए प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधियों का निर्वाचन जो है वो कौन करता है? तो उसका जो निर्वाचन है वो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। राज्य सभा में राज्यों के प्रतिनिधि का जो निर्वाचन है वो राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के एकल संक्रमणीय मत के द्वारा किया जाता है। और अनुच्छेद, अनुच्छेद नंबर अस्सी का जो सब क्लॉज फोर है उसमें बताया गया है ये बात। और राज्य सभा के लिए राज्यों की सीटों का बंटवारा उनकी जनसंख्या के आधार पर किया गया है, ये भी याद रखिएगा। और राज्य सभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वह छः वर्ष का होता है, ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है? वह हो जाएगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा के सदस्य चुने जाते हैं, तो मैंने बताया था कितने समय के लिए चुने जाते हैं, छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है?
क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखते हैं, दो कथन है, आपको सही और गलत बताना है। पहला कथन है कि केवल राज्य सभा में यह शक्ति निहित है कि वह यह घोषणा करे कि राज्य सूची में किसी विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में संसद विधि बना सकती है। क्या यह बात सही है? हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है कि आपात की उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प केवल लोकसभा द्वारा पारित किए जाते हैं। बिल्कुल गलत बात है, राज्य सभा द्वारा भी पारित किए जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number A is the right answer. अब कुछ इसकी महत्वपूर्ण तथ्य जान लीजिए। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि जो अनुच्छेद नंबर दो सौ उनचास का सब क्लॉज एक है, इसके अंतर्गत यदि राज्य सभा द्वारा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के लगभग दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित करके यह घोषित कर दिया जाए कि राष्ट्रीय हित में यह आवश्यक है कि संसद राज्य सूची में वर्णित किसी विषय पर विधि बनाए, तो संसद का उस विषय पर कानून बनाना विधिवत संगत होगा और राज्य सभा का ऐसा संकल्प जो है केवल एक वर्ष के लिए प्रभावी होगा। कितने वर्ष के लिए? एक वर्ष के लिए प्रभावी होगा, ये याद रखिएगा। और संसद के दोनों सदनों द्वारा, लोक मतलब लोकसभा के द्वारा भी राज्य सभा के द्वारा भी आपातकाल की उद्घोषणा जारी होने के एक माह के भीतर, कितने? एक माह के भीतर अनुमोदित होनी आवश्यक है। सिर्फ लोकसभा से नहीं, राज्य सभा से भी। और अनुमोदन के पश्चात आपातकाल जो है वह छः माह तक जारी रहेगा तथा जो प्रत्येक छः माह में संसद के अनुमोदन से इसे अनंत काल तक बढ़ाया जा सकता है। मतलब छः मा-, छः महीने तक आपातकाल लगाए रहो, फिर से छः महीने के लिए एक्सटेंड कर दो, फिर से छः महीने के लिए एक्सटेंड कर दो। बताया नहीं गया है कब तक, लेकिन एक्सटेंड आप कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number A is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि निम्नलिखित, अ, निम्नलिखित विशेषाधिकारों में से कौन से bharat के संविधान द्वारा राज्य सभा को प्रदत्त किए गए हैं, आपको बताना है। पहला है कि राज्य का वर्तमान राज्य क्षेत्र परिवर्तन करना और राज्य का नाम परिवर्तित करना, क्या ये राज्य सभा को मिला हुआ है? तो ये बात गलत है, ये राज्य सभा को नहीं मिला हुआ है। दूसरा, संसद को राज्य सूची में नियम बनाने और एक अथवा एकाधिक अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन हेतु सशक्त बनाने के एक प्रस्ताव पारित करना, क्या ये बात है राज्य सभा को, मतलब राज्य सभा के लिए एप्लीकेबल है? तो बिल्कुल सही बात है। देखो, राज्य सभा में ना दो ही चीज़ पूछी जाती है। राज्य सभा दो काम इंपॉर्टेंट तरीके से करती है। पहला एक काम करती है ये, अ, इसके अखिल भारतीय सेवाओं से रिलेटेड, ये लोकसभा के पास नहीं पारित, मतलब, अ, लोकसभा के पास अधिकार नहीं होता है, यह केवल और केवल राज्य सभा के पास, अ, अ, मतलब होता है शक्ति। कौन सा? अखिल भारतीय सेवाओं से रिलेटेड, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरे नंबर पे राज्य सूची में नियम बनाने से रिलेटेड भी राज्य सभा का उसमें पार्टिसिपेशन होता है, ठीक है। इन दोनों में ये क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए पूछता है क्या इसमें, अ, राज्य सभा से अनुमो-, अनुमोदन लिया जाएगा कि नहीं, तो लिया जाएगा, ये याद रखिएगा। तो दूसरा कथ-, कथन जो इसका है वो सही है। तीसरा है कि राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया में संशोधन करना और राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति के पश्चात उसकी पेंशन निर्धारित करना, ये बात गलत है, ये राज्य सभा क्यों बताएगा। और तीज-, चौथा है कि चुनाव आयोग के क्रियाकलापों का निर्धारण करना और चुनाव आयुक्तों की संख्या निर्धारित करना, ये भी राज्यसभा नहीं बताएगा, ये भी लोकसभा बताएगा केवल। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number B is the right answer, option number B is the right answer. और भारत के संविधान द्वारा राज्यसभा को प्रदत्त किए गए विशेषाधिकार कौन-कौन से हैं? वह अनुच्छेद नंबर दो सौ उनचास के सब क्लॉज एक के तहत राज्य सूची के विषय में नियम बनाने और संविधान के अनुच्छेद नंबर तीन सौ बारह का सब क्लॉज एक द्वारा एक अथवा एकाधिक अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करने हेतु सशक्त बनाने के लिए एक प्रस्तावित पारित करना है। तो दोनों आर्टिकल याद रखिएगा, एक दो सौ उनचास राज्यसभा को शक्ति प्रदान करता है और अनुच्छेद नंबर तीन सौ बारह, इन दोनों को याद रखिएगा, ये कभी-कभी पूछ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्यसभा का विशिष्ट क्षेत्राधिकार जो होता है वो कहाँ पे होता है? इसका जो विशिष्ट क्षेत्राधिकार होता है वह राज्य सूची के किसी विषय पर संसद को कानून बनाने के लिए प्राधिकृत करने, मैंने बताया था यही दोनों में है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और ये, ये कौन से आर्टिकल के तहत बताया गया है? ये जो बताया गया है ये आर्टिकल नंबर 249 के तहत बताया गया है, इसको भी याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि अनुच्छेद दो सौ उनचास आ गया ना, अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड एक के अंतर्गत पारित प्रस्ताव निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किससे अधिक समय के लिए प्रवृत्त रहेगा? तो कितने समय के लिए प्रवृत्त रहेगा? वह एक वर्ष के लिए रहेगा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और अनुच्छेद नंबर दो सौ उनचास के पहले में ही ये बताया गया है, तो इसको याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि राज्यसभा के मूल को उन्नीस सौ उन्नीस के विगत वर्ष में खोजा गया, खोजा जा सकता है, जब भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस का अनुकरण करते हुए काउंसिल ऑफ स्टेट के नाम से जाने गए द्वितीय सदन का सृजन किया गया था। ये बात सही है, बिल्कुल ये बात सही है। और इसका दूसरा कथन क्या है? दूसरा कथन बोल रहा है कि राज्यसभा को यह घोषित करने की विशिष्ट शक्तियां हैं कि राष्ट्रीय हित में यह आवश्यक और समीचीन है कि संसद राज्य सूची के किसी विषय के संदर्भ में विधियां निर्मित करे। ये भी बात बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number C is the right answer. Option number C is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन फिर से बड़ा है, ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन है कि किसी एक दिन राज्यसभा की बैठक में एक सौ बीस सदस्य उपस्थित थे, जिन्हें लोकसभा द्वारा पहले ही पारित एक साधारण विधेयक पर मतदान करना था, और पचहत्तर सदस्यों, पचहत्तर सदस्यों ने विधेयक के पक्ष में मत दिया। ठीक है, इस संदर्भ में निम्नलिखित परिणामों में से कौन सा सही है आपको बताना है। विधेयक पारित नहीं माना जाएगा क्योंकि राज्यसभा की कुल संख्या के आधे सदस्य ना उपस्थित थे ना मतदान में भागी, भागीदार थे। तो ये बात बिल्कुल गलत है भैया, जो नहीं आया वो नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं। जो टोटल काउंट किया जाता है वो केवल केवल प्रेसिडेंट के महाभियोग में, इम्पीचमेंट में किया जाता है। तो जितने प्रेजेंट हों उससे बात होगी, जो नहीं है उनसे कोई मतलब नहीं। तो ये बात गलत हो जाएगा। दूसरा कथन है कि विधेयक पारित घोषित कर राष्ट्रपति के हस्ताक्षरार्थ भेज दिया जाएगा। क्या ये बात सही है? बिल्कुल बात सही है। एक सौ बीस का अगर आप हाफ करोगे कितना आएगा? आ जाएगा साठ।
वोट दिया पचहत्तर लोगों ने, ऑब्वियस सी बात है पारित हो जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं होगी। और विधेयक पारित नहीं माना जाएगा क्योंकि मतदान करने वाल, वालों के दो तिहाई भाग ने इस, इसके पक्ष में मत नहीं दिया, तो ये भी बात गलत है बिल्कुल। क्यों भाई ऐसा नहीं होगा, चौथा भी गलत हो जाएगा। तो इसका क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि राज्य सभा की लोकसभा के समान शक्तियां किस क्षेत्र में हैं? तो मैंने बताया था दो ही क्षेत्र में ज़्यादा हैं, एक अखिल भारतीय मतलब एक अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित हैं और दूसरा राज्य सूची से में कानून बनाने से रिलेटेड है। और तीसरा याद रखिएगा कि जो संविधान के संशोधन में है ना, उसमें भी शक्तियां प्राप्त हैं। किसको? राज्य सभा को लोकसभा की तरीके से ही। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और ये जो CONSTITUTION, अमेंडमेंट ऑफ CONSTITUTION कौन से आर्टिकल में बताया गया है, इसको याद रखिएगा, ये आर्टिकल नंबर तीन सौ अड़सठ में बताया गया है। आर्टिकल नंबर कितने, किसमें? तीन सौ अड़सठ में। तो तीन याद रखिएगा, एक दो सौ उनचास है, दूसरा तीन सौ बारह आर्टिकल नंबर और तीसरा तीन सौ अड़सठ। ठीक है, धीरे धीरे आपको आर्टिकल भी याद होते चले जा रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number B is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि कथन और कारण दे रखा है, आपको बताना। भारतीय वन सेवा का अस्तित्व उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य सभा की संतुष्टि का परिणाम था। क्या बात सही है? नहीं, ये बात जो है वो गलत है। ये बात जो है वो गलत है। यह उन्नीस सौ तिरसठ में नहीं, यह छह दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ में आया था। ठीक है, तो पहला गलत हो गया, तो ऑप्शन तो वैसे ही डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। और दूसरा है, राज्य सभा अपने उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों को दो बाई तीन बहुमत से एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं का निर्मित कर सकती है। बिल्कुल सही बात है ये। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा option number D is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि भारतीय संसद के ऊपरी सदन राज्य सभा का प्रथम अधिवेशन जो है वो कब हुआ था? इसका जो प्रथम अधिवेशन है ये उन्नीस सौ बावन में हुआ था, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और इसकी जो अध्यक्षता की थी वह डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी जो थे उस समय के उपराष्ट्रपति, उन्होंने की थी। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है आपको बताना। पहला कथन है कि राज्य सभा धन विधेयक पर सिफारिश दे सकती है। देखो सिफारिश दे सकती है, कुछ बदलाव नहीं कर सकती है, तो ये बात बिल्कुल सही है। राज्य सभा धन विधेयक में संशोधन कर सकती है, नहीं, संशोधन बिल्कुल नहीं कर सकती है ये, ठीक है। चौथा, राज्य सभा धन विधेयक पारित करने में अधिकतम चौदह दिनों का विलंबन कर सकती है, बिल्कुल सही बात है, चौदह दिन वेटिंग पे रख सकती है। और राज्य सभा धन विधेयक को अस्वीकार नहीं कर सकती है, तो ये बात भी बिल्कुल गलत है। अस्वीकार क्यों करेगी, मतलब अस्वीकार कर सकती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संशोधन नहीं कर सकती है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न है, तीन कथन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही है कौन सा सही नहीं है। पहला कथन है कि उम्र में, मतलब राज्य सभा के सदस्य, राज्य सभा के सदस्य बनने हेतु अर्हताओं के संबंध में निम्नलिखित अभिकथनों पर विचार कीजिए और उनके दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। उम्र में कम से कम तीस वर्ष का होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, तीस वर्ष का होना चाहिए। और लोकसभा के लिए पच्चीस साल का होना चाहिए, राष्ट्रपति के लिए पैंतीस, उपराष्ट्रपति के लिए पैंतीस, ये चारों पूछे जाते हैं, इनको याद रखिएगा। दूसरा है कि जहां से अब अभ्यर्थी को निर्वाचित किया जाना है उस राज्य की मतदाता सूची में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए। क्या ये बात सही है? ये बात जो है सही नहीं है, ये बात जो है वो गलत है। और तीसरा है राज्य के अंतर्गत लाभ का पद धारित नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। सही जवाब क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक और तीन सही, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन राज्य सभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है? वह कौन होता है? वह मंत्री जो राज्य सभा का सदस्य हो। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। और अनुच्छेद नंबर अट्ठासी में यह बताया गया है। संविधान के अनुच्छेद नंबर अठासी के अनुसार संघ के प्रत्येक मंत्री और महान्यायवादी को यह अधिकार होगा कि वह किसी भी सदन में, सदनों की किसी संयुक्त बैठक में और संसद की किसी समिति में जिसमें उसका नाम सदस्य के रूप में दिया गया है, बोले और उसकी कार्यवाही में अन्यथा भाग ले, किंतु इस अनुच्छेद के आधार पर वह मत देने का हकदार नहीं होगा। मैंने बताया था ना, मत दे नहीं सकता, बोल जरूर सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? वह था option number C is the right answer. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्या है? प्रश्न बोल रहा है कि संघीय क्षेत्रों को प्रतिनिधित्व जो है वह प्राप्त है। संघीय क्षेत्रों को जो प्रतिनिधित्व प्राप्त है वह किसमें प्राप्त है? वह लोकसभा में भी प्राप्त है और वह राज्य सभा में भी प्राप्त है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। तो आज ये राज्य सभा का पूरा चैप्टर खत्म हो चुका है। अगली वीडियो जो आएगी वह इसके लोकसभा के ऊपर आएगी। तो कैसी लग रही है आपको वीडियो, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।